Hello everyone, welcome back to Become English Champion YouTube channel and my name is Ankush और हम सीख रहे हैं english through stories. तो आज की जो स्टोरी हम रीड करेंगे उस स्टोरी का नाम है द पोट ऑफ विट। ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, तो आप देखिएगा कि कैसे एक मटका जो कि बुद्धि वाला है तो उसी के बारे में स्टोरी है। तो विट का मतलब क्या होता है, so let me tell you the meaning first. Wit का मतलब होता है बुद्धि और पोट का मतलब होता है मटका। और मटके को एक चीज़ और भी कहा जाता है pitcher, P I T C H E R, pitcher मटके को बोलते हैं और पोट भी होता है मटका। और विट मतलब बुद्धि, तो पोट ऑफ विट का मतलब हुआ बुद्धि का घड़ा। तो कैसी स्टोरी है, तो चलिए रीड करते हैं। तो मैं आपको एक एक वर्ड और एक एक लाइन को पूरा एग्जैक्ट हिंदी में ट्रांसलेट करके बता रहा हूँ, सो that आप रीडिंग स्किल सीख सकें और आपकी वोकैब पावर इंप्रूव हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं इसको रीड करना। तो story goes like this. Once, एक बार, आफ्टर अ डिसअग्रीमेंट, एक असहमति के बाद। डिसअग्रीमेंट मतलब होती है असहमति, और हम कह रहे हैं असहमति के बाद, मान लो कोई आ, बात हुई होगी और Akbar और Birbal के बीच में, तो वो असहमति पर जाकर ख़त्म हुई, यानी कि Akbar हो सकता है Birbal ने Akbar की किसी बात पर असहमति जताई हो, डिसअग्रीमेंट उसने शो किया हो। तो वही कह रहे हैं एक बार डिसअग्रीमेंट के बाद, असहमति के बाद, किंग Akbar बिकेम फ्यूरियस, जो किंग Akbar था वो गुस्सा हो गया, क्रोधित हो गया। फ्यूरियस मतलब होता है क्रोधित, बहुत गुस्से में, और बिकम फ्यूरियस ये एक वर्ब है जिसका मतलब होता है क्रोधित होना, तो सेकंड फॉर्म बिकेम फ्यूरियस। तो राजा Akbar बहुत क्रोधित हो गया विद Birbal, Birbal से, एंड आस्क्ड हिम, और उससे कहा। अब यहाँ पे आस्क का मतलब पूछा नहीं है। जब हम स्टोरी टेलिंग करते हैं, स्टोरी में जब हम किसी को कुछ करने के लिए बोलते हैं तो हम आस्क लगाते हैं कहने के लिए। तो उसने क्या कहा, एंड आस्क्ड हिम, और उससे कहा टू लीव द कोर्ट, अब उस कोर्ट से चले जाने के लिए। Birbal ओबेड, Birbal ने आ, उनकी आज्ञा मानी, ओबे मतलब होता है कहना मानना, एंड वेंट, और चला गया, टू अ विलेज, एक गांव में, फार अवे, कोई दूर वाला गांव। फार का मतलब दूर, अवे मतलब फार अवे मतलब दूर, तो एक गांव में चला गया आज्ञा मान के किसी दूर गांव में। देयर, वहाँ, he began working as a farmer, उसने एक फार्मर की तरह काम करना शुरू किया। ही बिगैन, उसने शुरू किया, बिगिन की second form began, he began working as a farmer.
विदाउट रिवीलिंग, बिना व्यक्त किए, रिवील का मतलब होता है खुलासा करना, व्यक्त करना, यानी कि डिस्क्लोज करना। हम बोलते हैं अपनी आइडेंटिटी को डिस्क्लोज कोई करता है कोई नहीं करता, तो रिवील भी वही होता है। तो कह रहे हैं वहाँ उसने काम करना शुरू किया एक फार्मर की तरह, बिना रिवीलिंग, बिना व्यक्त किए, बिना डिस्क्लोज किए हिज ट्रू आइडेंटिटी, जो भी उसकी पहचान थी उसको रिवील किए बिना उसने काम करना शुरू कर दिया एज अ फार्मर। आइडेंटिटी का मतलब होता है पहचान। Akbar बिगैन रिग्रेटिंग, Akbar को पछतावा होना शुरू हो गया। Akbar बिगैन रिग्रेटिंग, तो Akbar ने अब पछतावा करना शुरू कर दिया। रिग्रेट मतलब होता है पछताना। रिग्रेट की जगह एक वर्ड और आता है repent, R E P E N T. Repent मतलब भी होता है पछताना। तो Akbar ने जो उसको निकाल दिया था Birbal को, तो अब उसको पछताना वो शुरू हो गया हिज एक्शंस, अपने जो भी कर्म थे उनको लेकर। तो Akbar ने पछताना शुरू कर दिया अपने एक्शंस को लेके विद इन अ फ्यू डेज, कुछ ही दिनों के अंदर। सो, इसीलिए ही डिवाइज्ड अ प्लान, उसने एक योजना बनाई टू फाइंड Birbal, Birbal को ढूँढने की। ही उसने इमीडिएटली तुरंत सेंट भेजा, उसने तुरंत भेजा एन ऑर्डर एक आदेश टू एवरी विलेज, हर गाँव में। आस्किंग द विलेजर्स, और विलेजर्स को कहा करने के लिए क्या कहा, टू फिल अ पोट, एक मटके को फिल करें विद विट, बुद्धि के साथ। तो विट मतलब बुद्धि, अभी आपको मैंने बताया विट इज बुद्धि। तो उन्होंने क्या बोला कि एक तो ऑर्डर भेजा तुरंत हर एक गाँव में कि, और विलेजर्स को कहा कि वो मटके को बुद्धि के साथ भरे। तो मैं यहाँ पे हाईलाइट कर रहा हूँ वर्ड जो आपको याद करने हैं। बिकम फ्यूरियस इज क्रोधित हो जाना, ओबे मतलब कहना मानना, और रिवील मतलब डिस्क्लोज करना, और रिग्रेट पछताना, आइडेंटिटी पहचान, और डिवाइस अ प्लान योजना बनाना, और विट मतलब बुद्धि, और पोट मतलब मटका। तो अब हम कह रहे हैं कि उसने तुरंत एक ऑर्डर भेजा हर विलेज में और विलेजर्स को कहते हुए कि उनको एक पोट को भरना है बुद्धि के साथ, एंड और सेंड इट, और इसको भेजना है टू कोर्ट, कोर्ट में।
इफ़ अगर they can fill the pot with wit, अगर वो दे कांट फिल, अगर वो नहीं भर सकते हैं पोट को बुद्धि के साथ, फिर they must fill it with jewels, फिर उनको गहनों के साथ उसको भरना पड़ेगा। अब यहाँ पे मस्ट का यूज़ है पड़ेगा की सेंस में भी हम लगाते हैं। तो अगर वो नहीं भर सकते हैं पोर्ट को बुद्धि के साथ तो उनको उसको ज्वेल्स के साथ यानी कि गहनों के साथ भरना पड़ेगा। मैंने आपको विल हैव टू के लेसन में भी बताया था कि पड़ेगा, पड़ेगी, पढ़ेंगे, उसमें हम विल हैव टू लगाते हैं, लेकिन आप चाहें तो वहाँ मस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं और काफ़ी यूज़ होता है। तो ये वही यूज़ है। तो उनको ज्वेल्स के साथ उसको भरना पड़ेगा, नहीं तो। आगे लिखा है व्हेन, जब Birbal हर्ड, Birbal ने सुना दी अनाउंसमेंट, इस अनाउंसमेंट को जब Birbal ने ये घोषणा सुनी, अनाउंसमेंट इज घोषणा, ही एश्योर्ड द विलेजर्स, उसने विलेजर्स को भरोसा दिलाया। एश्योर का मतलब होता है भरोसा दिलाना। जैसे मैं बोलता हूँ I assure you, I assure you, मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ। तो वैसे ही है ही एश्योर्ड द विलेजर्स, उसने विलेजर्स को भरोसा दिलाया। अब ये डबल इन्वर्टेड कॉमा में उसके exact word, I will fill the pot with wit in a month, कह रहे कि मैं एक महीने के अंदर इस मटके को बुद्धि के साथ भर दूंगा। नाउ, uh, अब क्या हुआ, ही टुक अ पोट, उसने एक मटका लिया, इन हिज आर्म्स, अपने, uh, हाथों में, अपनी बाहों में, एंड और headed to a watermelon, watermelon farm, और वाटरमेलन फार्म मतलब वाटर जो, uh, तरबूज के खेत थे उनकी तरफ, uh, चला गया। यहाँ पे हेड एक वर्ब है और हेड का मतलब होता है किसी की तरफ, अ, कहीं पे चले जाना। अ, जैसे मैं कह रहा हूँ I am heading, uh, to office, यानी कि मैं ऑफिस जा रहा हूँ। I am heading to, uh, college, uh, college जा रहा हूँ। तो वैसे ही, अ, उसने पोट लिया अपनी आर्म्स में और, अ, चल पड़ा कहाँ पे, वाटरमेलन फार्म की तरफ। फार्म मतलब होते हैं खेत और वाटरमेलन इज तरबूज। देयर वहाँ, ही चोज अ स्मॉल वाटरमेलन, उसने वहाँ पे छोटा तरबूज चुना। चूज़ की सेकंड फॉर्म इज चोज, उसने चुना एक छोटा वाटरमेलन। एंड और प्लेस्ड इट, और उसको प्लेस कर दिया इनसाइड द पोट, पोट में। प्लेस कब यूज़ करते हैं, जब हम किसी चीज़ को, अ, ज़्यादा टाइम के लिए या फिर परमानेंटली, अ, फिक्स कर देते हैं तो बोलते हैं प्लेस कर रहे हैं। अगर आप अपने घर में अलमारी को या बेड को, अ, कहीं भी रखना चाहते हैं कि उसकी पोजीशन वही होनी चाहिए, वहाँ से हम इसको हिलाएंगे नहीं, यानी कि आपने उस चीज़ को उस जगह पे प्लेस कर दिया, तो हम बोलते हैं place the almirah, uh, in the corner, place the bed there, यानी कि परमानेंट उनकी पोजीशन वही रहेगी। तो उसने प्लेस कर दिया वाटरमेलन को पोट के अंदर, क्योंकि छोटा था उसने मटके में डाल दिया।
विदाउट कटिंग इट, बिना उसको काटे, फ्रॉम द वाइन, बेल से। वाइन बोलते हैं बेल को, वी आई एन ई, जैसे ग्रेप वाइन होती है, अंगूर की बेल, उसी तरह से जो तरबूज होते हैं वो बेल पे लगते हैं। तो बिना बेल से काटे हुए, आ, उस तरबूज को उसने पोट में रख दिया। अब क्या हुआ, ही nurtured the plant carefully. Nurture का मतलब होता है पालन पोषण करना। ही नर्चर्ड द प्लांट, उसने पौधे का, आ, पालन पोषण किया केयरफुली, बड़े ध्यान से। सून, जल्द, the watermelon grew in size, और जल्द ही वाटरमेलन साइज में बड़ा हो गया। ग्रो की सेकेंड फॉर्म ग्रू, तो वो साइज में बड़ा हो गया। एंड, और इट बिकेम इम्पॉसिबल, और ये असंभव हो गया, टू रिमूव इट, उसको निकालना, फ्रॉम द पोट, मटके से, विदाउट डैमेजिंग आइदर, यहाँ तक कि डैमेज किए बिना भी, डैमेज के बिना भी, मतलब उसको निकालना मुश्किल हो गया। Birbal finally cut the vine, अब Birbal ने आखिरकार, Birbal फाइनली, फाइनली मतलब आखिरकार, Birbal ने कट कर दिया। कट की सेकंड फॉर्म भी सेम ही रहती है, कट कट और third form cut. Birbal finally cut the vine, अब Birbal ने क्या किया, उस बेल को काट दिया। व्हेन, कब काटा, जब the watermelon fit the pot entirely, जब वो वाटरमेलन जो था वो पूरी तरह से, आ, उस वाटरमेलन में फिट, आ, पोट में फिट हो गया वाटरमेलन। अब यहाँ पे फिट जो है ये है सेकंड फॉर्म। फिट की थ्री फॉर्म होती है, फिट फिट फिट, और आप चाहें तो फिट फिटेड और फिटेड भी लगा सकते हैं। तो Birbal ने फाइनली वाइन को कट कर दिया, बेल को कट कर दिया, जब वाटरमेलन पूरी तरह से मतलब एंटायरली, अ, फिट हो गया मटके के अंदर। ही उसने देन सेंट द पोट, फिर उसने भेजा पोट को टू द किंग्स कोर्ट, राजा के दरबार में, विद अ मैसेज, एक मैसेज के साथ, सेइंग, जिसमें लिखा था, योर मजेस्टी मतलब जहाँ पना, प्लीज़ रिमूव द विट, बुद्धि को अलग करो, फ्रॉम द पोट, इस मटके से, विदाउट कटिंग इट, बिना इसको काटे, एंड ब्रेकिंग द पोट, और बिना मटके को तोड़े। अब एक था कि मटका था उसके अंदर तरबूज है, और अब Akbar जो है हैरान हो गया कि यार मटके में तरबूज कैसे आ गया, जबकि तरबूज को उसमें डालना तो इम्पॉसिबल है, ये तो एक, अ, ज्ञान का घड़ा हो गया। तो Birbal ने ये मैसेज वहाँ पे लिख दिया कि इसको निकालो, इसमें से बुद्धि को निकालो, बिना, अ, कट किए और ब्रेक किए इस मटके को।
आगे लिखा है Akbar इंस्टेंटली, जो Akbar था तुरंत, इंस्टेंटली मतलब होता है तुरंत। Akbar ने तुरंत पता चल गया उसको, Akbar इंस्टेंटली न्यू दैट, उसको पता था, लगा ओनली Birbal, सिर्फ Birbal could reply, Birbal reply कर सकता है in such a witty manner, इस बुद्धि भरे तरीके से। विटी मतलब होता है बुद्धि वाली कोई चीज़, मतलब एक ऐसी चीज़ जिसमें बुद्धि भी लगी हो और हास्य पर्द भी हो, जिसमें आपको ह्यूमरस कोई चीज़ हो, जिसमें हंसी भी आए और बड़ा ही फनी वे से जिसका बुद्धि लगाकर आंसर दिया जाए, उसको विटी बोलते हैं, विटी मैनर। तो Akbar को पता चल गया तुरंत कि Birbal ही ऐसे विटी मैनर से, बुद्धि वाले तरीकों से रिप्लाई कर सकता है। कुड का यूज़ हुआ सकता की सेंस में, क्योंकि हम यहाँ पे एबिलिटी की बात कर रहे हैं, पास्ट एबिलिटी, इसीलिए सकता था पर ख़त्म हुआ है तो हम कुड का फर्स्ट फॉर्म के साथ यूज़ करेंगे। सकता था पे जब सेंटेंस ख़त्म होता है तो हम कुड हैव के साथ थर्ड फॉर्म भी लगाते हैं, उसका सेंस अलग होता है जो मैं अपने कोर्स में आपको करा चुका हूँ। एंड आप सभी को बताना भी चाहूँगा कि अगर आप में से कोई भी स्टेप बाय स्टेप इंग्लिश सीखना चाहता है तो आप मेरे ऐप को डाउनलोड करें। ऐप में आपको सब कुछ मिल जाएगा स्टेप बाय स्टेप, जिसमें मैंने बेसिक से एडवांस लेवल तक इंग्लिश को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाया है। तो आप ऐप को डाउनलोड करके मेरा वन ईयर कोर्स ज्वाइन जरूर करें, जिसका प्राइस है फाइव नाइन्टी नाइन। ऐप का लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर आप प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो आगे लिखा है he personally visited the village. अब पर्सनली मतलब व्यक्तिगत तौर पर, मतलब खुद, self. He visited the village, उसने विलेज का दौरा किया, उसने वो विलेज को देखने गया पर्सनली खुद। फ्रॉम विच, जहाँ से, द मैसेज केम, जहाँ से मैसेज आया, एंड और brought Birbal back to the court, और Birbal को वापस दरबार ले आया। तो ये थी स्टोरी, आई होप कि आपको पसंद आई होगी। तो इसमें कुछ वर्ड थे, मैं हाईलाइट कर देता हूँ। इंस्टेंटली मतलब तुरंत, पर्सनली मतलब व्यक्तिगत तौर पे। इसके लिए एक और वर्ड यूज़ कर सकते हैं, इन पर्सन। जैसे आप बोलते हैं I want to meet you personally, मैं आपसे पर्सनली मिलना चाहता हूँ, तो आप यूज़ कर सकते हैं I want to meet you in person. In person उसका भी वही मतलब होता है सेम। और विटी मतलब होता है जो बुद्धि भरा और जिसमें हंसी भी आ जाए, इस तरह का कोई चीज़। और इसमें एंटायरली मतलब पूरी तरह से, और वाइन मतलब बेल, और नर्चर मतलब पालन पोषण करना, और बाकी आई थिंक इजी है। तो ये थी हमारी आज की स्टोरी। अगर पसंद आई हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, so that I can bring more stories for you from all the walks of life. So thank you for watching. और पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा सभी फ्रेंड्स के साथ, so that they can also be benefited through all these story videos. तो मिलते हैं अब अगली वीडियो में, और तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thank you.